जब एक कौक्रोच अपना सिर्खो देता है, तो आप मान सकते हैं कि वह तुरंत मर जाता है, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं होता है, बलकि घाव को तुरंत बंद कर दिया जाता है, और कौक्रोच अपने मस्तिश्क के बिना भी जीवित रहता है. अब यह संभव है क्योंकि उनके पूरे शरीर में तंत्रे का समूह होते हैं, जो बुनियादी चीजों को संभालते हैं. जीवित रहने के कारिय और नाक के बिना भी वे अभी भी अपने शरीर में छोटे छिदरों से सास ले सकते हैं. अब अंत्र कौक्रोच निर्जलीकरन से म कर जाएगा क्योंकि वह मुह के बिना पाने नहीं पी सकते हैं.